कविटा का शिर्षक रावन तहन जल रहा है रावन मगर क्या मर रहा है वहग मर रहा है गर तो पिर क्यों हस रहा है वहग बीड से एक बान अगनी को समेटे आ रहा देखकर उसको दशानन किन्तुना गफरा रहा मुंड कटकर गिर रहे थे रुण्ड से होकर विलग पर असुर कुछ और ही विक्राल होता जा रहा ना भी कुंड हो चला शुन्य जाने वाली थी जान पर रावन के चहरे पर थी एक विजई मुस्कार मैं बड़ा अचम्बित होगा देखकर पूछ लिया आगे बढ़कर अब क्यू अट हास करता है अब कैसा अभिमाओ चंद पलो में ओदल होगा निकल रहे है पराव रावन बोला ए अदने कभी जाओ करो विश्राम मैं न करूँगा इस कल्योग में यहा नहीं है राव भीड को इंगित करके बोला मेरा ही कुनबा है मैं ही खड़ा हूँ इन सब में भी बदल के अपना नाम मैं ही खड़ा हूँ इन सब में भी बदल के अपना नाम मेरे तशानन दृश्यमान थे सो तुमने पहचान लिया वीस उजाए महा काई थे तुमने रावर नाम किया अब बड़ा कठिन होगा कविवर मैंने भी आदम रूप लिया अंदर वही अंधेरा है बस बाहर बाहर दूप किया पहले दस चहरे थे अब तो एक में दस रखता हूँ बीस बुजाएं भी अद्रिश्य कर मानव सा दिखता हूँ यह रावन देने आए हैं जो पहन राम पर दाना हैं मैं इन में भी जिन्दा हूँ बस इसलिए अभिमार केवल धनुश पकड़ लेने से कोई न होता राम मर्यादा पुर्शोत्तम जैसे होने चाहिए काम भलो जैस यार राम हुम्ट्व पक्रिक्सह